पांच खतरनाग बल्लेबाज जिन्होंने अपने क्रिकेटिंग करियर में कभी नहीं पहना हेलमेट दोस्तों 1970 के शुरुवात में विश्व क्रिकेट में हेलमेट आया था उससे पहले बल्लेबाज कुछ न कुछ प्रोटेक्शन लगाते थे अपने सर को बचाने के लिए लेकिन कुछ बल्लेबाज ऐसे हुए जिन्होंने बिना हेलमेट के बल्लेबाजी की वेस्टिंडीज के महान बल्लेबाज सर विवियन रिचर्ड्स आखरी बल्लेबाज थे जिन्होंने बिना हेलमेट पहने बल्लेबाजी की थी हेलमेट पहन कर उन्हें खुलकर सौट खेलने में दिक्कत होती है ऐसा भारत के महान बल्लेबाज सुनिल गावसकर ने कहा था वही हाल के दिनों में इंग्लेंट के पूर्ब दिगज बल्लेबाज एलिस्टर कुक ने ICC द्वारा इशू किये गए हेलमेट को पहनने से इनकार कर दिया था ये कहकर कि वे अनकमफर्टेबल है अब हेलमेट पहन कर ज्यादा रन ना बना पाना तो अलग बात है लेकिन आज हम आपको विश्व क्रिकेट के उन पांच बल्लेबाजों के बारे में बताएंगे जिनोंने अपने पूरे क्रिकेटिंग करियर में कभी हलमेट नहीं पहना वो बिना हलमेट के खतरनाक बल्लेबाज साबित हुए या यूँ कहें कि इन जैसा बल्लेबाज ही आज तक नहीं हुआ आईए आपको बताते हैं उन पांच बल्लेबाजों के बारे में इसमें कोई संदे नहीं कि ऑस्ट्रेलिया के ब्रेडमेन जैसा बल्लेबाज ना आज तक हुआ है और साइद ही कभी होगा ये हम नहीं ब्रेडमेन के आंकडे कहते हैं सर डॉन ब्रेडमेन ने 52 टेस्ट मैचों में 99.9 की औसत से 6,996 रन बनाए जबकि फर्स क्लास करियर में उनका एवरेज 95.1 का रहा था उन्होंने फर्स क्लास क्रिकेट में 28,000 से ज्यादा रन बनाए सर डॉन ब्रेडमेन ने 1928 से 48 तक औस्ट्रेलियाई टीम का प्रतिनिजित्यु किया था जब बल्लेवाज बाइक हेलमेट पहन कर गेंदबाजों का सामना करते थे लेकिन ब्रेडमेन उनमें से नहीं थे प्रसिद्ध ऐस्ट्रेलियाई कप्तान एलन बाइडर को उनकी बड़ी पारियों के लिए हमेशा याद किया जाएगा जिस वज़े से उन्होंने टेश्ट क्रिकेट में 11,174 रन और वंडे में 6,524 रन बनाए है लेकिन बॉर्डर को जिस वज़े से सबसे अधिक याद किया जाता है वो है उनका बिना हेलमेट पहने वेस्ट इंडीज के पेश ट्रियो मैलकम मार्सल, एंडी रोबर्ट्स और माइकल होल्डिंग के सामने बल्लेबाजी करना और उनकी धुनाई करना सुनिल गावसकर टेश्ट क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाले विश्व क्रिकेट के पहले खिलाडी है जो 1970 से 80 तक सबसे कंसिस्टेंट बल्लेबाज रहे गावसकर ने 233 इंटरनाशनल मुकाबलों में 13,000 से जादा रन बनाए सब बिना हेलमेट के सुनिल गावसकर को अपने खेल के वर्षों के दोरान भारत के सर्फ्रिश टेश्ट खेलने वाले देशों में से एक के रूप में उभरने का अस्रे दिया जाता है एक बार गावसकर के सर पर वेस्ट इंटीज के महान मैलकॉम मार्सल की गेंद लग गई थी लेकिन उसके बाब जूद उन्होंने हेलमेट पहनने से इंकार कर दिया था नमबर दो गैरी सॉबर्स वेस्ट इंटीज छे गेंदों पर छे छक्के लगाने वाले विस्व क्रिकेट के पहले बल्लेबाज वेस्ट इंटीज के महान गैरी सॉबर्स ने तिरानवे टेस्ट मैचों में संतावन दस्मलब आठ की सांदार ओसत से 8,032 रन बनाये थे 1954 से 1974 तक विस्व क्रिकेट में उनका दब दबा था 1971 में उन्होंने वर्ल्ड 11 की कप्तानी करते हुए उस्ट्रेलिया के खिलाप अपने करियर की सर्फ्रेष्ट पारी खेली थी उन्होंने मेलवर्ण में 254 रनों की पारी खेली थी जिसमें उन्होंने बिना हेलमेट के अपने जवर्दस्त हिटिंग छमता को दिखाया था तब जबकि ऑस्ट्रेलिया के दिगज तेज गेन बाज डेनिस लिली बाउंसर पर बाउंसर फेक रहे थी वेश्टन डीज के पूर्व कप्तान विवियन डिचर्ट को विस्व क्रिकेट का सर्वकालिक महान बल्लेबाज कहा जाता है अपने 16 साल के क्रिकेटिंग करियर में डिचर्ट ने 50.2 तीम की औसत से 8540 टेश्ट रन और वंडे में 47 की औसत से 6721 रन बनाए हैं फर्स क्रिकेट में उन्होंने 35,000 से उपर रन बनाए हैं रिचर्ट उन चुनिंदा खिलाडियों में से एक हैं जिनोंने साफ तोर पर हेलमेट पहनने से मना कर दिया था और 1991 तक अपने इंटरनाशनल करियर में कभी हेलमेट नहीं पहने तो दोस्तों ये हैं विस्व क्रिकेट के वो पांच बल्लेबाज जिनोंने अपने इंटरनाशनल करियर में कभी हेलमेट नहीं पहना आपके पसंदीदा इन में से कौन बल्लेबाज हैं? कमेंट में बताएं क्रिकेट के दिल्चस्प स्टोरी, खबरों और रिकॉर्ड्स के लिए बने रही हमारे साथ अगले अंक में मिलेंगे एक और दिल्चस्प टॉपिक के साथ अभी दीज़े इजाज़त बनने भाले